So hi guys welcome back to my channel अगर आप smoothening करवाना चाहते हैं बट आप smoothening करवाने से डरते हैं कि आपके बाल खराब ना हो जाए या पतले ना हो जाए बट आप smoothening जैसी लुक भी पाना चाहते हो तो आज मैं आपके साथ दो रेमेडी शेयर करूँगी। फ़र्स्ट में टोनर मैं आपके साथ शेयर करूँगी सेकंड में मैं आपके साथ एक पैक शेयर करूँगी जिससे आपको smoothening करवाए बिना बिल्कुल smoothening जैसी लुक मिलेगी। आपके बाल इतने ज़्यादा स्मूथ और शाइनी हो जाएँगे, बिल्कुल smoothening जैसा इफ़ेक्ट मिलेगा। क्योंकि फ्रेंड्स मुझे काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आते हैं कि आपने smoothening करवाई है, कितना टाइम हो चुका है, आपके बाल इतने स्ट्रेट क्यों हैं? आपके बाल इतने शाइनी क्यों हैं? मुझे काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आते हैं तो मैं ये वाला पैक ही यूज़ करती हूँ, ये वाला टोनर ही यूज़ करती हूँ। वीक में एक बार मैं ये वाला पैक लगा लेती हूँ, मुझे इससे मेरे बाल काफ़ी ज़्यादा स्मूथ और शाइनी रहते हैं। अभी भी मैंने ये वाला पैक यूज़ किया है। आप देख सकते हो मेरे बाल काफ़ी ज़्यादा स्मूथ और शाइनी लग रहे हैं। मैंने ये वाला टोनर और पैक ही यूज़ किया है। जस्ट मैंने फिर सिंपल पानी से अपना हेयर वॉश कर लिया है। सो रिजल्ट्स आपके सामने आप देख सकते हो, बाल मेरे काफ़ी ज़्यादा स्मूथ और शाइनी लग रहे हैं। smoothening करवाए टू ईयर्स हो चुकी हैं। जस्ट टू ईयर्स होने ही वाले हैं। तो मुझे काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आते हैं कि हमने वन मंथ हुए है smoothening करवाए है टू मंथ्स हुए हैं बट हमारे बालों में एक वेव आ चुका है, एक बैंड आ चुका है, हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा खराब हो चुके हैं, हमारा हेयर फॉल काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। तो अगर आप ये वाला पैक यूज़ करेंगे, ये वाला टोनर यूज़ करेंगे वीक में एक बार भी अगर आप ये वाली रेमेडी यूज़ करेंगे जस्ट smoothening जैसी आपको बिल्कुल लुक मिलेगी, आपको smoothening करवाने की भी नीड नहीं है। तो फ्रेंड्स वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगेगी, वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो वीडियो के आगे बढ़ने से पहले मैं आपके साथ एक सीरम का रिव्यू शेयर करने लगी हूँ। कुछ टाइम से मैं यूज़ कर रही हूँ प्रो टच का पावर ग्लो फेस ड्रॉप। ये स्किन को काफ़ी ज़्यादा हाइड्रेट लगता है, काफ़ी ज़्यादा ग्लोइंग स्किन आपको प्रोवाइड करता है। कुछ टाइम से मैं इसे यूज़ कर रही हूँ। सो ये एक्ने की प्रॉब्लम को भी दूर करता है, एंटी एजिंग की प्रॉब्लम को दूर करता है, स्किन को काफ़ी ज़्यादा ब्राइटन करता है, लाइटन करता है और फाइट करता है डार्क स्पॉट्स को। अगर आपको काफ़ी ज़्यादा डार्क स्पॉट्स की प्रॉब्लम है, एक्ने की प्रॉब्लम है, पिगमेंटेशन आपकी स्किन में, एक्ने के अगर मार्क्स है आपकी स्किन में, तब भी आप ये वाला सीरम यूज़ कर सकती हैं। काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल भी है। पैकेजिंग आप इसकी देख सकते हो। कुछ दिनों से मैं इसे यूज़ कर रही हूँ। स्किन को काफ़ी ज़्यादा हाइड्रेट रखता है। तो थर्टी एम एल हमें पूरी इसकी क्वान्टिटी मिलती है। सो इसे ओपन करते हैं। तो कुछ इस तरीके की इसकी पैकेजिंग है। मुझे इसकी पैकेजिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी, काफ़ी ज़्यादा क्यूट सी इसकी पैकेजिंग है। सो आप देख सकते हो आगे पंप है। इसकी जो कंसिस्टेंसी है काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है, आप देख सकते हो क्विकली स्किन में ऑब्जर्व हो जाती है, स्किन को काफ़ी ज़्यादा डीपली हाइड्रेशन प्रोवाइड करती है। अगर आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा ड्राई है, आपके फेस पे काफ़ी ज़्यादा डार्क स्पॉट्स है, पिगमेंटेशन है, आपके फेस पे काफ़ी ज़्यादा पिंपल्स के मार्क्स है, तो, तो आप ये वाला सीरम एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। इसके रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। पैकेजिंग आप देख सकते हो, मुझे इसकी पैकेजिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी। आप एक पंप आगे से लगा है, सो काफ़ी ज़्यादा नीट एंड क्लीनली इसकी पैकेजिंग है। तो गाइस इसके जो इंग्रेडिएंट्स है काफ़ी ज़्यादा नेचुरल है। इसमें नीम डाला गया है, इसमें टर्मरिक डाली गई है।
गावा सीड्स डाले गए हैं इसमें। सो, काफ़ी ज़्यादा नेचुरल चीज़ों से ये बना है। स्किन को काफ़ी ज़्यादा डीपली हाइड्रेशन प्रोवाइड करता है। सुबह और रात को आपको दो टाइम इसे यूज़ करना है। आजकल मैं इसे यूज़ कर रही हूँ। सो, इसे मैं आपको अपने फेस पे लगा कर दिखाती हूँ। तो अगर गाइस आप ये वाला सीरम बाय करना चाहते हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया लिंक के थ्रू आप इसे डेफिनेटली एक बार परचेज करके देखिए।
तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम टोनर प्रिपेयर करते हैं। तो इसे बनाने के लिए जस्ट सिंपल मैं आप देख सकते हो मैंने थोड़ा सा पानी लिया है। इसे जस्ट आपको गर्म करना है, ज़्यादा गर्म आपको नहीं करना है। ओनली एक मिनट के लिए जहाँ आपको थर्टी फोर्टी सेकेंड्स के लिए गर्म करना है, उसमें जस्ट आपको आलमंड ऑयल की फोर फाइव ड्रॉप्स डालनी है। ज़्यादा पानी गर्म नहीं होना चाहिए, नॉर्मल पानी आपको गर्म करना है। जस्ट स्प्रे बॉटल में आप ट्रांसफ़र कर लें तो हमारा टोनर बनकर तैयार है। और नेक्स्ट हम पैक भी प्रिपेयर कर लेते हैं। पैक बनाने के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक बनाना लिया है। जस्ट एक आपको बनाना लेना है तो उसे आप देख सकते हो अच्छे से आपको मैश कर लेना है। इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं होने चाहिए। बनाना में इतनी ज़रा अच्छी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं कि जो कि इंस्टेंटली हेयर में इतनी ज़रा अच्छी शाइन ला देती है, smoothening जैसी लुक आपको मिलती है जस्ट बनाना से। उसमें आप देख सकते हो मैंने दो चम्मच हनी के ऐड की है जस्ट, और कुछ भी चीज़ें आपको ऐड करने की नीड नहीं है। इन दोनों को अच्छे से आप मिक्स कर लें। तो आप देख सकते हो अच्छे से मैंने इसे मिक्स कर लिया, बिल्कुल भी लम्ब्स इसमें नहीं होने चाहिए। जो हनी और बनाना ये दोनों आपके बालों के लिए इतने ज़्यादा अच्छे हैं, दोनों में इतनी ज़्यादा अच्छी प्रॉपर्टीज़ हैं जो कि बालों में इतनी ज़्यादा अच्छी शाइनिंग लेकर आएंगे, आपको smoothening जैसी लुक मिलेगी। तो सबसे पहले टोनर लगा लेते हैं। ज़्यादा गंदे बालों पे आपको ये वाली रेमेडी यूज़ नहीं करनी है। फ्रेंड जो हमने ये टोनर बनाया है इसमें जो हमने आलमंड ऑयल ऐड किया है वो बालों को बहुत ज़्यादा स्मूथ और शाइनी बना देगा। आलमंड ऑयल में विटामिन ई बी होता है। फ्रेंड जो हमने इसको पानी को थोड़ा सा गर्म किया है क्योंकि हमारे जो स्कैल्प के क्यूटिकल्स हो गए इससे काफ़ी हद तक ओपन हो जाएंगे। जो हम नेक्स्ट पैक लगाएंगे उसका काफ़ी हद तक हमें अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अगर हम ये टोनर पहले यूज़ करेंगे इससे जो हमारे स्कैल्प के क्यूटिकल्स हो गए वो सारे ओपन हो जाएंगे। हमें जो, जो भी रेमेडी हम नेक्स्ट यूज़ करेंगे उसका हमें डबल बेनिफिट मिलेगा। अच्छे से मैंने ये अपने बालों की लेंथ पे और स्कैल्प पे अच्छे से लगाया है। फिर हल्के हाथों से मैं मसाज कर रही हूँ कि मेरी जो स्कैल्प के क्यूटिकल्स हो वो अच्छे से ओपन हो जाएं। और जो हमने इसमें आलमंड ऑयल ऐड किया है वो बालों को इंस्टेंटली स्मूथ और शाइनी बनाने में हेल्प करता है। आलमंड ऑयल में इतनी ज़्यादा अच्छी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जो कि बालों में रफनेस को दूर करती है, ब्रेकेज को कम करती हैं, बालों में इंस्टेंटली शाइनिंग लाते हैं, बाल इससे स्मूथ हो जाते हैं। और आलमंड ऑयल में विटामिन ई भी पाया जाता है जो कि हेयर फॉल की प्रॉब्लम को काफ़ी हद तक कम करता है।
तो ये टोनर लगाने के बाद आपको टेन मिनट्स तक वेट करना है। नेक्स्ट आप पैक लगा सकते हैं क्योंकि हमारे जो क्यूटिकल्स हो गए वो वो सारे ओपन हो चुके हैं। इस जो हमने ये टोनर लगाया उसके बाद आप पैक लगा सकती हैं। पैक में जो हमने बनाना यूज़ किया है और हनी यूज़ किया है, ये बालों को इतना ज़रा हेल्दी बनाने में के लिए हेल्पफुल है। अगर आपने smoothening नहीं करवाई है, आपके बाल बहुत ज़्यादा नीचे से डैमेज हो चुके हैं, आपके बालों की लेंथ बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी है, आपको स्प्लिट एंड्स की प्रॉब्लम हो चुकी है, बाल नीचे से काफ़ी ज़्यादा ड्राई है, रफ़ है, बालों में कोई शाइनिंग नहीं है, ब्रेकेज काफ़ी ज़्यादा आपकी हो रही है, हेयर फॉल काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, तो आप सोच रहे हैं कि आपके बाल बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी हैं, आपको आप smoothening भी नहीं करवाना चाहते क्योंकि फ्रेंड्स smoothening हर किसी को सूट नहीं करती। अगर आपके बाल पहले से पतले हैं काफ़ी ज़्यादा, अगर आप smoothening करवा लेंगे और ज़रा बाल आपके पतले हो सकते हैं। smoothening के बाद तो हमें अपने बालों की एक्स्ट्रा केयर करनी पड़ती है, तो अगर आप smoothening नहीं करवाना चाहते बट आप smoothening जैसी लुक भी पाना चाहते हो तो आप ये वाली जो पैक मैंने बताया ये वाला पैक आप, आप लगा सकते हैं। जस्ट smoothening जैसी आपको लुक मिलेगी, आपकी इससे ब्रेकेज काफ़ी हद तक कम हो जाएगी, बाल इंस्टेंटली स्मूथ और शाइनी हो जाएंगे। क्योंकि फ्रेंड्स हर कोई smoothening नहीं करवाना चाहता बट वो अपने बालों को स्ट्रेट भी बनाना चाहते हैं, बालों को smoothening जैसी लुक भी देना चाहते हैं। जस्ट आपको इस पैक यूज़ करने से आपको smoothening जैसी लुक मिलेगी, आपके बाल बिल्कुल हेल्दी हो जाएंगे, नीचे से आपकी ब्रेक ब्रेकेज काफ़ी हद तक कम होगी, स्प्लिट एंड्स की प्रॉब्लम आपकी भी इससे दूर होगी। तो इस पैक को आपको ट्वेंटी मिनट्स तक रखना है, फिर बाद में आप अपना हेयर वॉश कर लें। एक ही बार में आप देखेंगे कि आपके बाल इतने ज़्यादा स्मूथ और शाइनी हो जाए हो गए हैं, आपकी ब्रेकेज कम हुई है, आपके बालों में फ्रीजीनेस दूर हुई है। तो ट्वेंटी मिनट्स के बाद आप पानी से अपना वॉश कर लें हेयर। आप चाहे तो शैम्पू भी यूज़ कर सकते हैं, कोई भी माइल्ड शैम्पू से आप अपने बालों को धोएं। वीक में एक बार ये वाला पैक और टोनर ज़रूर ट्राई करें। अगर आपने smoothening नहीं करवाई है तो smoothening जैसी लुक आपको मिलेगी ये वाला पैक और टोनर यूज़ करने से। जस्ट पहले आपको टोनर लगाना है, टेन मिनट्स के बाद आपको ये वाला पैक लगाना है। तो हेयर वॉश के बाद आप मेरे बालों का रिजल्ट देख सकते हैं। पहले मेरे बाल कितने ज़्यादा ड्राई थे, बालों में कोई शाइनिंग नहीं थी, मेरे बाल बहुत ज़्यादा फ्रीजी थे, बट आप आफ्टर रिजल्ट देख सकते हैं कितना ज़्यादा अच्छा आया। नीचे से आप मैं आपको बाल दिखा रही हूँ कितने ज़्यादा स्मूथ लग रहे हैं, स्ट्रेट लग रहे हैं। smoothening करवाए हुए भी मुझे टू इयर्स होने वाले हैं, बट आप मेरे बाल देख सकते हैं कितने ज़्यादा शाइनी लग रहे हैं। तो आप ये वाला टोनर और पैक वीक में एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। तो जब आप ये वाला टोनर और पैक यूज़ करेंगे तो रिज़ल्ट आप मेरे साथ ज़रूर शेयर करें कमेंट सेक्शन में कि आपको इसका रिज़ल्ट कैसा लगा। वीडियो हेल्पफुल लग रही है, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye.